हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागा थे हैं आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस के ओपो A3 Pro 5G फोन में आप लोग कॉल वेटिंग कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक अपो A3 Pro 5G फोन है और इस फोन में आपको कॉल वेटिंग करना है अगर आपके फोन में मान लिजे आप लोग अल्रेडी किसी के साथ बात कर रहे हो कॉल पे और एक दूसरा कॉल आता है और वोजे दूसरा कॉल लेगा जापके स्क्रीन में शो नहीं होता है तो इसको आप लोग कैसे जो है solve कर सकते हो तो बहुत सारे फोनों में आपने देखा होगा इसकी जब अल्रेडी कॉल पे बात कर रहे होते हो तो यहाँ पर जो एक दूसरा कॉल आता है वो आपके स्क्रीन में शो होने लग जाएगा तो इसको आप लोग कैसे use कर पाएंगे तो इसको करने के लिए आपको call waiting को activate करना होगा तो कैसे आप लोग अपने इस phone में call waiting को कर सकते होगा इस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजे और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजे तो चलिएगा इस वीडियो को start करते है call waiting करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के application को open करना होगा जिससे आप लोग call करते हो open करने के बाद उपर देख सकते एक three dot का option है three dot के option पे click करेंगे click करने के बाद settings का option आएगा settings के option पे click कर दीजे click करते ही आप पर calling accounts का option आएगा calling accounts के option पे click करेंगे click करती career call settings का option आएगा तो इस career call settings पे click करेंगे click करती additional settings का option आएगा additional settings पे click करेंगे click करती call waiting का एक option आएगा अगर यह off रहेगा तो आपके phone में call waiting list में नहीं रहेगा तो इसको आपको on कर देना click करती option on हो जाएगा और ओन होती क्या होगा गाईस डियूरिंग एक कॉल नोटीफाई मी इफ दियर इसन इंकमिंग कॉल्स अगर आप लोग अल्रेडी कॉल पर बात करो अगर और एक दूसरा कॉल आता तो आपके स्क्रीन में शो हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने अपने अप तक के लिया बाई